हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर तो गाइस आज किस वड़ों में हम आपको बताने वाले हैं कि क्या आप अपने इंटरनेट को ओन करते हैं फिर यहाँ पर देखें इंटरनेट ओन है लेकिन उपर सो नहीं हो रहा है नेटवर्क नहीं आरा इंटरनेट का तो कैसे इसे सही कर सकते हैं इस वड़ों में हम आपको बताने वाले हैं तो वड़ों में बने रहिए वड़ों को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आगे भी आप ऐसे इंटरेश्टिंग वड़ों पाने वाले हैं, तो guys, सबसे पहले आपको अपने settings में जाना है, settings में जाने के बाद आपको sim card and mobile data वाली setting पे जाना है, इस पे click करने के बाद sim 1 और sim 2 दोनों मिल जाएंगे, guys, आप जिस sim से इंटरनेट चलना चाते हैं और जिस सीम में वाली प्रॉल्स आ रही है उस सीम पे क्लिक कर देना है तो मैं सीम 2 पे क्लिक करता हूँ इसी में आ रही है तो क्लिक करने के बाद गाईस अब आपको यहां पर एक option आएगा access point names का तो guys access point name पे चली हम click करते हैं click करने के बाद आपको उपर की side दो dot पे click करना है फिर यहाँ पर reset access point पे click कर देना है अभी देखिए internet on है लेकिन network नहीं आ रहा है लेकिन जैसे ही हम reset कर देते हैं फिर देखिए reset access point और अब देखना internet हमारा भी आ जाएगा देखिए यहाँ पर आ चुका है और network यहाँ पर जुट चुका है 4G अब गाईस इतना करने के बाद आपको नीचे carrier पे click करना है कोई भी सीम हो फिर अगर यहाँ पर आटो फिलेक्ट न हो तो यहाँ पर click करके इसे आटो फिलेक्ट कर देना है इतना करने के बाद गाईस चेक करना आपकी प्रॉलम 100% सही हो जाएगी अगर फिर भी सही नहीं हो रही है तो अपने power बटन को दबा के रखना और अपने mobile को एक बार restart या reboot कर देना फिर प्रॉलम सौल हो जाएगी तो गाईस इस तरिके से आप इस प्रॉलम को सही कर सकते हैं तो आज की दिएम बस इतना ही वीडियो को लाइक और पेनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यरा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू